Hello champions, welcome back on Adda247 class 9 and 10 YouTube channel. तो class 9 science के इस सेशन में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत करता हूं, मैं राघवेंद्र सिंह। और आज का सेशन इंपॉर्टेंट क्यों है? आज के सेशन इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि हम नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं साइंस का, और वो चैप्टर है चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है structure of atom. और structure of atom के इस चैप्टर में आज हम पहला टॉपिक पढ़ेंगे Charged Particles in Matter, है ना। क्योंकि चैप्टर नंबर 3 में हमने ये तो पढ़ लिया कि जो भी मैटर है वो एटम से बने हैं, लेकिन क्या एटम से भी छोटे पार्टिकल्स होते हैं? अगर होते हैं तो उनकी खोज कैसे हुई, है ना। ये सब हम इस चैप्टर में डिस्कशन करेंगे, है ना। तो बच्चों बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है ये सेशन, और ये आपका बेस बनाएगा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन के बारे में, इसलिए इस सेशन को एंड तक जरूर देखना, है ना। तो जैसा कि आप हेडिंग देख रहे हो, पहला टॉपिक जो इस चैप्टर का है वो है Charged Particles in Matter. तो मैटर किसका बना है? एटम का। एटम तो न्यूट्रल होता है, लेकिन एटम जिस पार्टिकल से बने होते हैं, है ना, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, वो तो चार्ज्ड पार्टिकल होते हैं, है ना। न्यूट्रॉन न्यूट्रल होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन तो चार्ज पार्टिकल है, ठीक है। तो इनकी खोज कैसे हुई, तो ये सब हम आज के इस चैप्टर में देखेंगे। तो स्टार्ट करें, चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं Charged Particles in Matter, ठीक है। तो बच्चों चैप्टर नंबर 4 स्टार्ट करने के पहले चैप्टर नंबर 3 को थोड़ा रिवाइज करो, याद करो। चैप्टर नंबर 3 में हमने ये पढ़ा था कि जो मैटर है, मैटर मतलब anything that has mass and space, है ना। तो इंसान, प्लांट, चाहे लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग, ईटा, पत्थर, है ना, कागज, सभी आप जो देख रहे हो, जो नहीं भी देख रहे हो, जैसे हवा नहीं देख पा रहे वो भी मैटर है, और जो चीजें दिख रही हैं वो भी मैटर है। और मैटर जो भी हो सभी बने किसके होते हैं? एटम के। ये हमने चैप्टर नंबर 3 में पढ़ा। लेकिन आगे धीरे धीरे साइंस के फील्ड में डिस्कवरी हुई और ये पता चला कि नहीं, एटम सबसे छोटा नहीं होता जैसा डाल्टन ने कहा था। एटम से भी छोटे पार्टिकल्स होते हैं, और उन पार्टिकल्स का पता तब चला जब हमको चार्ज के बारे में पता चला, है ना। तो इसीलिए टॉपिक का नाम है Charged Particles in Matter. तो एटम सबसे छोटा नहीं होता, एटम से भी छोटे पार्टिकल होते हैं, ये हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो चैप्टर 3 में एटम के बारे में हमने पढ़ा, मॉलिक्यूल के बारे में पढ़ा, लेकिन चैप्टर 4 में एटम से भी smallest particle electron, proton, neutron के बारे में पढ़ेंगे, है ना। और एटम दिखता कैसा है, स्ट्रक्चर क्या है एटम का, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आज का टॉपिक जो है वो सिर्फ इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के बारे में रहने वाला है, है ना। चलिए, तो देखो जो लिख, जो हमने बताया, जो हमने अभी बोला, वही चीज यहां लिखी है कि atom and molecules are the fundamental building block of matter. ये हम जानते थे, है ना।
The existence of different kind of matter is due to different atom constituting them. अब पत्थर लकड़ी अलग क्यों है? क्योंकि दोनों अलग-अलग एटम से बने हैं। कागज और खाना अलग क्यों है? दोनों मैटर अलग क्यों? क्योंकि दोनों अलग-अलग एटम से बने हैं। यानी मैटर एटम का बना होता है और अलग-अलग एटम के कारण अलग-अलग मैटर होते हैं। ये चीज हमने चैप्टर नंबर 3 में पढ़ी है, है ना, वही चीज यहाँ लिखी हुई है, है ना। अब जैसे आप सेब देख रहे हो, सेब भी मैटर है, एप्पल, कहीं ना कहीं ये भी किसी एटम से बना है, है ना। और सेब, सेब और ये मेरी जो पेन है, ये दोनों मैटर है, दोनों एटम से बना है, लेकिन डिफरेंस क्या है? सेब में जो एटम पाया जा रहा है वो कुछ और एटम है, और ये जो पेन है ये जिस एटम से बना है वो कोई और एटम है। यानी अलग-अलग एटम के कारण मैटर भी अलग-अलग होते हैं, ठीक है। चलो इतना तो हमने पढ़ा है, अब आगे चलते हैं। नाउ द क्वेश्चन अराइज, अब क्वेश्चन ये उठता है, पहला question, what makes the atom of one element different from atom of another element. तो अगर आपको ये पूछना चाहिए सर कि आप जो कह रहे हो कि कार्बन मान लो अलग एटम से बना है और हाइड्रोजन का एटम अलग है, तो आखिर इनमें अलग क्या है, डिफरेंस क्या है, ठीक है। यानी कि अगर अलग-अलग मैटर के एटम्स अलग-अलग हैं तो वो क्या अलग है उनमें, कि उनका चेहरा अलग है, कि उनका शेप अलग है, उनका साइज अलग है, क्या अलग है आप बताओ तो सर। पहला क्वेश्चन ये आपके दिमाग में उठना चाहिए कि एटम्स अलग-अलग, अगर मैं आपके सामने बोलूं कि आयरन, मैं आपके सामने ये बोलूं लोहा आपने देखा है आयरन, आयरन का सिंबल क्या होता है एफई, और गोल्ड सोना, सोने के सिंबल क्या होता है एयू। तो आयरन का जो एटम है और जो गोल्ड का एटम है, इन दोनों एटम में कोई डिफरेंस तो होगा ना, तभी गोल्ड चमकदार है, है ना, महंगा है, लेकिन आयरन उतना चमकदार नहीं है, थोड़ा सस्ता है। तो कुछ ना कुछ इन दोनों के एटम्स में डिफरेंस होगा। वो डिफरेंस क्या है सर ये बताओ, तो वो मैं बताऊंगा अभी। फिर दिमाग में ये क्वेश्चन ये भी उठना चाहिए कि जैसे डाल्टन ने कहा था, क्या कहा था डाल्टन एटॉमिक थ्योरी में कि एटम इज इनडिविजिबल, यही कहा था ना, एटम इतना छोटा होता है कि उसे और तोड़ा नहीं जा सकता, जबकि ये बात गलत साबित हो गई। कब गलत साबित हो गई? जब एटम से भी छोटे पार्टिकल इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की खोज हुई, न्यूट्रॉन की खोज हुई, तो ये पता चल गया एटम डिविजिबल है, एटम इनडिविजिबल नहीं होता। तो ये तभी तक सही माना गया जब तक चार्ज पार्टिकल की खोज नहीं हुई थी, ठीक है। तो ये आपके दो क्वेश्चन दिमाग में उठने चाहिए, ठीक है।
अब इस चैप्टर में हम इन्हीं दो क्वेश्चन का आंसर ढूंढेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या था कि आखिर दो एलिमेंट के एटम में क्या डिफरेंस है, तो इसी चैप्टर में आपको पता चलेगा कि डिफरेंस इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन के नंबर्स का होता है, ठीक है। और दूसरा question, are atoms really indivisible? तो आपको ये पता चलेगा इस चैप्टर में कि नहीं, एटम डिविजिबल होते हैं, एटम से भी छोटे पार्टिकल होते हैं, यानी एटम को तोड़ा जा सकता है, ठीक है। एटम सबसे छोटा नहीं होता, उससे भी छोटा नन्ना मुन्ना पार्टिकल हैं जिन्हें हम इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन कहते हैं, ठीक है। तो यही हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और क्योंकि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन एटम से छोटे पार्टिकल हैं, है ना, इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है? सब एटॉमिक पार्टिकल। क्या कहा जाता है? माफ करना, सब एटॉमिक पार्टिकल्स। तो सब का मतलब छोटा, है ना, जहां भी सब आ जाए ना, सब का मतलब छोटा होता है। जैसे डीएम, जिले का डीएम होता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, और एक होता है एसडीएम। एसडीएम मतलब सबऑर्डिनेट डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। तो सब आ गया मतलब नीचे, मतलब डीएम के नीचे एसडीएम काम करता है। तो सब का मतलब छोटा, तो छोटा मतलब एटम से छोटा, तो एटम से छोटे पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन हुए और इन्हीं को मिलाकर सब एटॉमिक पार्टिकल्स कहा जाता है। तो इनकी खोज कैसे हुई, इनके बारे में जो इंफॉर्मेशन है अब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन ये उठता है कि आखिर इन इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन के बारे में पता कैसे चला? हमको ये तो था कि एटम अब सबसे छोटा तो नहीं है, है ना, तो ये पता कैसे चला कि एटम से भी छोटे पार्टिकल होते हैं? भाई कोई हिंट मिलना चाहिए ना। साइंटिस्ट कुछ समय तक, कई सालों तक यही माना गया एटम सबसे छोटा है, लेकिन कुछ तो ऐसा हुआ होगा, कहीं तो हिंट मिला होगा, इशारा मिला होगा साइंटिस्ट को कि पता चला कि एटम से भी छोटे पार्टिकल होते हैं। तो वो इशारा कैसे मिला, आइए मैं बताता हूं। कुछ ऐसी घटनाएं हुई जिससे लोगों को शंका हुई। जैसे कि आप सभी लोगों ने स्कूल में ये एक्सपेरिमेंट किया होगा, मैंने भी किया है, कि कागज के छोटे छोटे टुकड़े हमने टेबल पे फैला दिए और स्केल या कंघी लेकर बालों में रगड़ो और फिर उस कंघी को या स्केल को आप कागज के पास ले जाओ, तो क्या होता है, कागज के टुकड़े तुरंत कंघी या स्केल पे चिपक जाते हैं। हाँ, हुआ है कि नहीं? तो कॉम्ब ड्राई हेयर, अपने ड्राई हेयर को कॉम्ब करो। Does the comb then attract small pieces of paper? क्या तब आपका जो कॉम्ब है, कंघी है या स्केल है, वो क्या आ, के आ, पेपर के स्मॉल पीसेस को अट्रैक्ट करता है? तो इसका आंसर है यस, अट्रैक्ट करता है ना। आपने एक्सपेरिमेंट किया होगा, नहीं किया तो कर लो। वैसे इस क्लास में आने तक हम ये एक्सपेरिमेंट कर चुके होते हैं स्कूलों में मस्ती के तौर पे, है ना, मैंने भी किया था। चलिए, थोड़ी श-, अ, अ, मतलब कोल्ड है मुझे, सर्दी है, तो मेरी अगर कुछ चीज़ें, अ, अगर वॉइस क्लियर ना आए तो मुझे माफ़ करना, है ना, थोड़ी आवाज़ अलग टाइप की आ रही होगी, ठीक है बच्चों। चलो, तो पहला, फिर और कहाँ से हिंट मिला कि एटम से भी छोटे पार्टिकल्स होते हैं, तो एक और एग्जाम्पल है, जब आप rub a glass rod with a silk cloth, ठीक है, अब रॉड ले लो, लेकिन रॉड किसका बना होना चाहिए, ग्लास का, शीशे का, और उस ग्लास रॉड को आप रब करो किससे, सिल्क के कपड़े से, जैसा कि आप यहां देख रहे हो, सिल्क क्लॉथ, रेशम के कपड़े से। तो आप क्या देखोगे, आप ये देखोगे कि वो जो रेशम के कपड़े हैं ना, वो अब चार्ज हो गया, ग्लास रॉड पे निगेटिव चार्ज आ गया, सॉरी ग्लास रॉड पे पॉजिटिव चार्ज आ गया और रेशम के कपड़े पे निगेटिव चार्ज आ जाएगा, है ना। ऐसा अब, अच्छा आपने कभी देखा हो पॉलिस्टर की टी शर्ट वी शर्ट जब हम क्या करते हैं, पहन के निकालते हैं तो चट-चट आवाज आती है। कभी आप ट्राई करना, जैसे ये मेरी टी शर्ट है पॉलिस्टर की है, और मैं घर जाकर जब इसे निकालता हूँ, चेंज करता हूँ, तो अक्सर आवाज़ आती है, जैसे लग रहा है कि कोई चिंगारी या कोई चुटपुटिया फट रही हो, है ना, चट चट की आवाज़ आती है। क्यों? Charge particle. तो ऐसे एक्सपेरिमेंट से हमको ये पता चला कि कहीं ना कहीं ये Charged Particles के वजह से ही है। अब चार्ज दो टाइप का होता है, पॉजिटिव निगेटिव, न्यूट्रल चार्ज नहीं होता। दिमाग में ध्यान रखो, चार्ज पार्टिकल दो ही होते हैं, मतलब चार्जेस दो ही होते हैं, दो टाइप के चार्ज होते हैं, पॉजिटिव निगेटिव। न्यूट्रल का मतलब ये होता है कि जितने पॉजिटिव हैं उतने ही निगेटिव हैं, तो वो नेट चार्ज क्या हो जाता है, जीरो। जैसे plus one minus one zero, तो उसे हम न्यूट्रल कहते हैं। तो न्यूट्रल का मतलब, न्यूट्रल का मतलब जितने पॉजिटिव उतने ही निगेटिव चार्ज, ठीक है। और हमको हमेशा पता है कि अपोजिट चार्ज क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, है ना, और सेम टाइप के चार्ज रिपेल करते हैं, दूर जाते हैं, यानी माइनस माइनस से दूर जाएगा, प्लस प्लस से दूर जाएगा, लेकिन प्लस माइनस पास आएगा, है ना। क्लियर, समझ में आ गया? तो वही चीज है। तो ऐसे एक्सपेरिमेंट से हमको ये कहीं ना कहीं लोगों को, साइंटिस्ट लोगों को ये लगा कि कहीं ना कहीं Charged Particles हैं और इसीलिए ऐसा हो रहा है।
है ना, क्योंकि अपोजिट चार्ज अट्रैक्ट कर रहे होंगे तभी तो। मान लो कंघी पे पॉजिटिव चार्ज रहा होगा, कागज पे निगेटिव चार्ज रहा होगा, और इसीलिए अपोजिट चार्ज के वजह से कागज अट्रैक्ट हो गया किसके तरफ, कंघी की तरफ। समझ में आया? क्योंकि अगर ये न्यूट्रल होते तो कभी ऐसा होता कि आप कंघी को कागज के टुकड़ों के पास ले जाओ तो कागज के टुकड़े अट्रैक्ट हो जाएं? कभी नहीं होता। ये तभी मुमकिन है जब चार्ज अपोजिट हो, किसी पे पॉजिटिव किसी पे निगेटिव, तभी ऐसा होगा। तो यानी नेचर में चार्ज पार्टिकल होते हैं, ऐसा कंफर्म हो गया इस एक्सपेरिमेंट से, है ना। अब उन्हीं चार्ज पार्टिकल के बारे में खोज तलाश हुई। भाई हम पहले तो शंका होती है, फिर उस शंका को कंफर्म करने के लिए हम क्या करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, खोजबीन करते हैं। फिर साइंटिस्ट लोगों ने एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया। अब जब एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया, ठीक है, तो वो एक्सपेरिमेंट कौन-कौन सा था, आइए देखते हैं, ठीक है। तो फ्रॉम दीज एक्टिविटीज, इन दोनों एग्जाम्पल से can we conclude that on rubbing two objects together they become electrically charge. तो यहां से ये चीज कंफर्म हो गई कि अगर हम दो चीजों को रगड़ें तो रगड़ने के कारण, रब करने के कारण उन दोनों में से कोई एक चीज पॉजिटिव चार्ज की हो जाएगी, दूसरी निगेटिव चार्ज की हो जाएगी। जैसे आपको ये एग्जाम्पल एग्जाम में पूछा जाता है कि ग्लास रॉड को सिल्क से रगड़ोगे, रब करोगे तो किस पे पॉजिटिव किस पे निगेटिव आएगा? तो ग्लास पे पॉजिटिव, ग्लास पे क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, और जो सिल्क है उस पे निगेटिव चार्ज आएगा। ये आपको ध्यान रखना है, ये पूछा जाता है, ठीक है, एग्जामों में भी पूछा जाता है। तो रगड़ने से, रब करने पर जो ऑब्जेक्ट हैं वो चार्ज हो जाते हैं, उन पे चार्ज आ जाता है। ये बात हमको इस एक्सपेरिमेंट से साबित हो गई, ठीक है। अब क्वेश्चन ये उठता है, where does this charge come from? अब ये पॉजिटिव निगेटिव चार्ज आया कहां से? किसी पे तो ये चार्ज होगा ना। भाई मैं कहता हूं पेन आया, पेन आया कैसे? किसी ने तो पेन लाया होगा। उसी तरह चार्ज अगर आ गया रब करने पे तो वो चार्ज कैसे आया? किसी पे तो ये चार्ज होगा और वो ये चार्ज लेकर आए रगड़ने पे, है ना। This question can be answered by knowing that atom is divisible and consist of charge particle. तो ये हम तभी एक्सप्लेन कर सकते हैं जब हम ये माने कि एटम से भी छोटे पार्टिकल होते हैं जिन पे कुछ ना कुछ चार्ज होता होगा, कुछ पे पॉजिटिव कुछ पे निगेटिव, और उन्हीं चार्ज पार्टिकल के कारण ये चार्ज रगड़ने पर ऑब्जेक्ट्स पे आया, ठीक है। तो यानी कि इन एक्सपेरिमेंट से ये साबित हो गया कि एटम डिविजिबल है, एटम सबसे छोटा नहीं होता, एटम से भी छोटे पार्टिकल एग्जिस्ट करते हैं नेचर में। ऐसा साइंटिस्ट लोग कंफर्म हो गए, तो साइंटिस्ट लोगों ने फिर एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया, ठीक है। चलो ठीक है, अब वो तो हमको पता है आज कौन से वो एटम से भी छोटे पार्टिकल हैं? चार्ज पार्टिकल, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, और एक न्यूट्रल पार्टिकल न्यूट्रॉन। लेकिन इनका पता कैसे चला, वो एक्सपेरिमेंट आइए देखते हैं। तो सबसे पहला अगर एक्सपेरिमेंट किसी ने किया तो चार्ज पार्टिकल की खोज के लिए, तो वो था 1897 में किसने? जे जे थॉम्सन। बहुत important, one of the most important scientist name in the history of atom and charge particles. तो जे जे थॉम्सन ने एक एक्सपेरिमेंट किया। अब इस एक्सपेरिमेंट ने इन्होंने, आप ये देख रहे हो ना, इस टाइप का एक डिस्चार्ज ट्यूब लिया। इसको क्या कहते हैं? डिस्चार्ज ट्यूब, जो ग्लास का बना हुआ है। अब ये चीजें ध्यान रखनी है। जे जे थॉम्सन ने क्या किया? जे जे थॉम्सन ने एक ग्लास का बना डिस्चार्ज ट्यूब लिया और इस ट्यूब को जो देखने में ऐसा है, इसको अगर डायग्राम के फॉर्म में बनाएं तो ये जो आप ट्यूब देख पा रहे हो, ये जो आप ट्यूब देख पा रहे हो ना, यही है डिस्चार्ज ट्यूब, ठीक है, जिसे हम क्या कह रहे हैं, जो ग्लास का बना है जिसे हम डिस्चार्ज ट्यूब कह रहे हैं, ये है डिस्चार्ज ट्यूब और एक्चुअली में दिखने में ऐसा है, ठीक है। और इस डिस्चार्ज ट्यूब में हमने दो बैट इलेक्ट्रोड लगा दिए। ये देखो आप, दो इलेक्ट्रोड दिख रहे हैं। अब इस इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड किसके बने होते हैं? मेटल के। अब इस इलेक्ट्रोड को हमने बैटरी से जोड़ दिया, तो देखो ये इलेक्ट्रोड बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा है, तो इसीलिए इस इलेक्ट्रोड पे माइनस चार्ज होगा और माइनस चार्ज वाले इलेक्ट्रोड को हम क्या कहते हैं? कैथोड कहते हैं। और ये इलेक्ट्रोड बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा है, इसीलिए इस इलेक्ट्रोड पे भी पॉजिटिव चार्ज होगा और पॉजिटिव चार्ज वाले इलेक्ट्रोड को हम क्या कहते हैं? एनोड कहते हैं। तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि ये आपका कैथोड हो गया, ये एनोड हो गया, और कैथोड एनोड ये डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर है और ये बैटरी से कनेक्टेड है। अब जे जे थॉम्सन ने दो चीजें की। पहला कि जो पोटेंशियल डिफरेंस था वो बहुत हाई रखा, और जो यहां डिस्चार्ज ट्यूब का जो प्रेशर था अंदर, किसका प्रेशर? गैस का, उसे बहुत लो रखा, ठीक है। क्यों लो रखा? ताकि जो एटम्स हैं गैस के, गैस के जो एटम है ना, वो उनके बीच जगह हो, क्योंकि आपको पता है, हमने पढ़ा है कि सबसे ज्यादा कंप्रेसिबल कौन होते हैं? गैस। तो अगर हम प्रेशर ज्यादा रखेंगे तो गैस के एटम पास-पास होंगे प्रेशर के वजह से, अगर हम प्रेशर कम कर दें तो दूर-दूर होंगे, तो दूर-दूर होंगे तो आपस में जब चलेंगे ना, तो चलने के लिए इनके पास जगह हो, दौड़ने के लिए जगह हो। अगर आपको कहूं मैं एक बंद कमरे में, एक बंद कमरे में चार लोगों को कहूं दौड़ने को, तो दौड़ेंगे तो जगह कम होने की वजह से वो टकरा जाएंगे। लेकिन एक बहुत बड़ा मैदान है, वहां बोलूं चार लोगों को दौड़ने को, तो आराम से दौड़ेंगे, बहुत जगह होगी उनके बीच। तो एटम्स के बीच, गैस के एटम, गैस के एटम कहाँ, इस डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर जो गैस के एटम है उनके बीच स्पेस ज्यादा हो, इसलिए जे जे थॉम्सन ने जो यहाँ प्रेशर रखा एयर का, वो क्या रखा, लो। तो एयर का प्रेशर लो था और वोल्टेज का डिफरेंस ज्यादा था, ठीक है। अब उन्होंने एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया। तो जब एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया तो उन्होंने क्या देखा, तो जे जे थॉम्सन ने यह ऑब्जर्व किया कि इस डिस्चार्ज ट्यूब के एनोड की तरफ, एनोड मतलब जिधर पॉजिटिव चार्ज बैटरी से कनेक्टेड था, इधर ऐसा ग्रीन रंग का चमकदार फ्लोरोसेंस दिख रहा है। फ्लोरोसेंस मतलब ग्रीन चमक उठते हुए दिखाई दी, किसको, जे जे थॉम्सन को। अब ये यहां एनोड की तरफ ग्रीन चमक क्यों उठी, क्यों उठी ग्रीन चमक, तो इसका एक्सप्लेनेशन किसने दिया, जे जे थॉम्सन ने। और तब जाकर इलेक्ट्रॉन की खोज हुई। अब क्या एक्सप्लेनेशन दिया, आइए देखते हैं। जो जे जे थॉम्सन ने, जे जे थॉम्सन ने ये जो high voltage current, high voltage यानी कि बैटरी के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस था वो बहुत हाई था। हाई क्यों रखा, ताकि जो चार्ज पार्टिकल है वो एक्सेलरेट कर सके, तेजी से भाग सके, है ना। वेलोसिटी लगातार बढ़ेगी तो इसका मतलब एक्सेलरेशन है, है ना। और भागेगा तब जब जगह ज्यादा हो, और जगह ज्यादा हो इसलिए एयर प्रेशर को क्या रखा था जे जे थॉम्सन ने, लो रखा था। तो क्या देखा, एनोड की तरफ, डिस्चार्ज ट्यूब में एनोड की तरफ ग्रीन रंग की चमक उठ रही थी, ग्रीन फ्लोरोसेंस नजर आया, है ना। Green fluorescence was seen coming out from the other end. Other end मतलब किधर, एनोड की तरफ से ये ग्रीन फ्लोरोसेंस नजर आया किसको, जे जे थॉम्सन को नजर आया, किसमें, डिस्चार्ज ट्यूब में। डिस्चार्ज ट्यूब का जो एनोड वाला एंड था वहां ग्रीन चमक उठी। अब इसको एक्सप्लेन किया किसने, जे जे थॉम्सन ने। क्या एक्सप्लेन किया, देखो जे जे थॉम्सन ने यह कहा कि देखो बच्चा, बैटरी में ये जो इलेक्ट्रोड है ना, तो यहां से निगेटिव इलेक्ट्रॉन, निगेटिव चार्ज वाले, निगेटिव चार्ज वाले पार्टिकल, तब उसे इलेक्ट्रॉन नहीं कहा था, बस जे जे थॉम्सन ने कहा कि यहां जरूर कोई निगेटिव चार्ज वाला पार्टिकल है जो यहां से निकलकर यहां तक आ रहा है, यहां तक मतलब कहां तक, कैथोड तक, और फिर कैथोड से वही निगेटिव चार्ज वाले पार्टिकल किधर जा रहे हैं, बहुत तेज रफ्तार में बहुत सारे निगेटिव चार्ज पार्टिकल की जो भीड़ है, सैलाब है, वो इधर जा रहा है कैथोड से किसके तरफ, एनोड की तरफ, ठीक है। और फिर एनोड पे टकराने के वजह से अब जब इधर जा रहे हैं ना तो क्या हो रहा है, टकरा रहे हैं आपस में, जो एटम है वो क्या हो रहे हैं, टकरा रहे हैं। तो टकराने से क्या हुआ, टकराने से यह हुआ कि जो एटम दूसरे एटम से टकराया तो टकराने की वजह से दूसरे एटम का जो इलेक्ट्रॉन है वो बाहर निकल आया, है ना। और बाहर इलेक्ट्रॉन के निकलने से क्या हुआ, अब यहां बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हो गए और वो इलेक्ट्रॉन पे माइनस चार्ज है, निगेटिव चार्ज है, तो किधर अट्रैक्ट होंगे, प्लस चार्ज की तरफ। और प्लस चार्ज किधर है, एनोड की तरफ। यानी कि डिस्चार्ज ट्यूब में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन पैदा हुए और वो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन किधर अट्रैक्ट हो रहे हैं, एनोड की तरफ। और जब वो एनोड की तरफ जा रहे हैं तो वो ग्रीन फ्लोरोसेंस टकराने के वजह से, क्योंकि जो ये ग्लास का बना हुआ डिस्चार्ज ट्यूब था ना, इसे अंदर की तरफ से एक ऐसे मटेरियल से पेंट किया गया था, मतलब कोटिंग की गई थी, जिससे कोई चार्ज पार्टिकल टकराए तो चमक उठे, इसीलिए एनोड की तरफ चमक उठ रही थी, है ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो निगेटिव चार्ज वाले पार्टिकल हैं वो एनोड की तरफ जा रहे थे। तो इन्हीं निगेटिव चार्ज पार्टिकल को जे जे थॉम्सन ने क्या कहा, कैथोड पार्टिकल्स कहा। क्या कहा, कैथोड पार्टिकल्स या कैथोड रेज कहा। तो what are cathode rays? Cathode rays are stream of negatively charge particle, यानी बहुत सारे, जैसे आपने देखा होगा कि कुंभ मेले में लोग दर्शन करने जा रहे हैं, नहाने जा रहे हैं, तो बहुत सारी भीड़ गुजर रही है ना, तो उसी तरह बहुत सारे इलेक्ट्रॉन कैथोड से एनोड की तरफ जा रहे हैं। इन्हीं इलेक्ट्रॉन को एक साथ बोला कैथोड रे। किसने? जे जे थॉम्सन ने। तो कैथोड रे असल में है क्या? नेगेटिवली Charged Particles की बीम है या कह लो रेज है। तो the green fluorescence was the result of rays emitted from the cathode towards the anode, hence these rays are called cathode rays. ठीक है, क्योंकि वो रे, वो पार्टिकल्स प्रोड्यूस कहां हो रहे थे? डिस्चार्ज ट्यूब में वो पार्टिकल प्रोड्यूस हो रहे थे कैथोड पे, इसीलिए उन निगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स की जो रे थी, जो बीम थी, उन्हें कैथोड रे कहा जे जे थॉम्सन ने। एनोड रे नहीं कहा, कैथोड रे कहा, क्योंकि प्रोड्यूस कहां हुए? कैथोड पे, है ना। और इन्हीं कैथोड रेस को बाद में, क्योंकि उनका नेचर पता चल गया कि वो निगेटिवली चार्ज है, उनको बाद में जे जे थॉम्सन ने कैथोड रेस को ही क्या कहा? इलेक्ट्रॉन कहा। तो पहले इलेक्ट्रॉन नहीं रखा गया, पहले तो एक्सपेरिमेंट हुआ, एक्सपेरिमेंट से यह पता चला कि कैथोड से जो रे प्रोड्यूस हो रही थी, वो रे के जो नेचर था वो निगेटिवली चार्ज था, और उन्हीं निगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स को बाद में नाम रख दिया जे जे थॉम्सन ने क्या? इलेक्ट्रॉन। और इस तरीके से पहला सब एटॉमिक पार्टिकल खोजा गया जिसका नाम इलेक्ट्रॉन पड़ा और जिसका नेचर पड़ा माइनस चार्ज, मतलब उस पर निगेटिवली चार्ज था। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन की खोज हो गई। ठीक है, तो कैथोड रे आपको ध्यान रखना है।
भाई पहले इंसानों ने हाथी देखा होगा तो देखते ही थोड़ी बोल दिया होगा कि वो हाथी है। पहले तो देखा होगा अरे इतना बड़ा जानवर, इसकी सूंड भी है, दांत बाहर निकले हैं, अंदर भी दांत हैं, चबाने वाले अलग, दिखाने वाले अलग, पूंछ भी है, है ना, बहुत ताकतवर है। बाद में आपस में डिस्कशन हुआ इसका नाम क्या रखें, तो हिंदी में हाथी, इंग्लिश में एलिफेंट, साइंस में गज, गजा, है ना, साइंस बोल रहा हूँ, संस्कृत में, सॉरी, समझ में आया। तो उसी तरह पहले जे जे थॉम्सन ने एक्सपेरिमेंट किया तो ये पाया कि डिस्चार्ज ट्यूब में जो रे प्रोड्यूस हुई उस रे का जो नेचर था वो निगेटिवली चार्ज था, तभी तो वो पॉजिटिवली इलेक्ट्रोड पे जा रहा था और वो रे प्रोड्यूस हुई कैथोड पे, इसीलिए रे का नाम रख दिया कैथोड रे। और कैथोड रे का नेचर निगेटिवली चार्ज था, इसीलिए उन निगेटिवली चार्ज कैथोड रे को बोला गया इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो cathode rays are nothing but a stream of negatively charge particles called electrons. यानी निगेटिवली चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रॉन्स की जो स्ट्रीम है, जो बहुत सारी भीड़ है, उसे को मिलाकर हम कैथोड रे कह रहे हैं। तो इलेक्ट्रॉन की खोज हो गई। पहला सब सब एटॉमिक पार्टिकल जिसकी खोज हुई वो, वो था इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अब इसके बाद एक और साइंटिस्ट जिनका नाम क्या था, गोल्डस्टीन। गोल्डस्टीन ने discovered the presence of new radiation in a gas discharge tube. फिर इसी टाइप का एक्सपेरिमेंट गोल्डस्टीन ने किया और गोल्डस्टीन ने पाया कि एक नए टाइप के रेडिएशन, और नए टाइप का रेडिएशन जो था उस पर जो नेचर था वो पॉजिटिव था, तो उसे नाम दिया कैनाल रे। किसने? गोल्डस्टीन ने। और ये कैनाल रे, इनका नेचर पाया गया कि ये पॉजिटिवली चार्ज है, तो इनका नाम रख दिया प्रोटॉन। तो कैथोड रे का नाम रखा गया इलेक्ट्रॉन, और कैनाल रेज आगे चल के इनका नेचर पॉजिटिव पाया गया तो इनका नाम रख दिया गया प्रोटॉन। ठीक है, तो इस तरीके से दूसरे सब एटॉमिक पार्टिकल प्रोटॉन की खोज हुई किसके द्वारा? गोल्डस्टीन द्वारा। तो इलेक्ट्रॉन खोज लिया गया negatively charge, proton positively charge, और ये दोनों Charged Particles हैं, सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं और एटम से भी छोटे हैं। ठीक है, क्लियर? चलो, दिस सब एटॉमिक पार्टिकल, अभी प्रोटॉन की बात करें तो this sub atomic particle had a charge equal in magnitude but opposite in sign to that of electron. मतलब, मतलब प्रोटॉन का पाया गया कि जो चार्ज है, प्रोटॉन पे जो चार्ज है वो उतना ही है जितना इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव चार्ज है।
तो प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को जब कंपेयर किया गया तो ये पाया गया कि चार्ज का जो मैग्नीट्यूड है वो बराबर है, लेकिन जो साइन, जो नेचर है वो अपोजिट है। प्रोटॉन पे पॉजिटिव तो इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव, लेकिन जितना प्रोटॉन पे पॉजिटिव है उतना ही इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव है। तो ये लाइन आपको ध्यान रखनी है। अगर पूछा जाए कि इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन पे चार्ज का मैग्नीट्यूड बराबर होता है, हाँ। चार्ज का नेचर अपोजिट होता है, हाँ। कैसे अपोजिट होता है? इलेक्ट्रॉन पे माइनस तो प्रोटॉन पे प्लस होता है, ठीक है। लेकिन मास को अगर कंपेयर करें, मास तो हल्का कौन है? इलेक्ट्रॉन हल्का है, प्रोटॉन भारी है। तो प्रोटॉन का मास वॉज अप्रॉक्सीमेटली, एग्जैक्टली नहीं, approximately 2000 times as that of electron. यानी इलेक्ट्रॉन के कंपैरिजन में प्रोटॉन 2000 गुना ज़्यादा भारी है, ज़्यादा उसका मास है। यानी अगर इलेक्ट्रॉन का मान लेते हैं मास वन ग्राम तो प्रोटॉन का 2000 ग्राम। समझ में आया? रिलेटिव कंपैरिजन समझ में आया? तो ये कंक्लूजन निकला, ठीक है। अब आप ध्यान से देखो, अब देखो प्रोटॉन का जो मास होता है, प्रोटॉन का जो मास होता है वो कितना होता है? 1.67 point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी होता है एक्चुअल में, ठीक है। ध्यान रखना, प्रोटॉन का जो मास होता है, प्रोटॉन मास वो कितना होता है? एक्चुअल मास, सच में कितना वजन है, तो 1.67 point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। और अगर इलेक्ट्रॉन का मास हम कंपेयर करें, एक्चुअल मास वो होता है 9.1 point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन के जी। तो अब बताओ, माइनस में पावर कम हो तो वो बड़ी वैल्यू होती है ना, तो माइनस थर्टी वन पावर है, माइनस ट्वेंटी सेवन पावर है, तो माइनस में कम पावर कहाँ है? प्रोटॉन पे, इसका मतलब प्रोटॉन भारी है। और अगर आप इन दोनों वैल्यू को कंपेयर करोगे तो यही पाओगे कि प्रोटॉन लगभग 2000 गुना ज़्यादा भारी है किससे? इलेक्ट्रॉन से। तो कंपेरेटिव देखोगे तो 2000 गुना ज़्यादा, एक्चुअल देखोगे तो एक्चुअल मास ये होता है। और अगर चार्ज की बात करें तो हमने चार्ज क्या पढ़ा है? चार्ज का मैग्नीट्यूड इक्वल होता है और अपोजिट होता है। तो अगर प्रोटॉन पे हम चार्ज देखें, प्रोटॉन पे जो चार्ज होता है वो प्लस में होता है 1.6, सॉरी, चार्ज का ऐसा यूनिट, मास का ऐसा यूनिट किलोग्राम होता है, तो हमने यहाँ केजी लिखा। चार्ज का ऐसा यूनिट क्या होता है? कुलम्ब। करंट का एम्पियर होता है ऐसा यूनिट, लेकिन चार्ज का होता है कुलम्ब, और कुलम्ब का साइन होता है सी, कैपिटल सी। तो प्रोटॉन पे जो चार्ज है वो कितना होता है? 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलम्ब।
ठीक है, और इलेक्ट्रॉन पे कितना होता है चार्ज, तो आपको पता है माइनस होगा, लेकिन मैग्नीट्यूड वही होगा, तो मैग्नीट्यूड इसको कहेंगे ना, तो यहाँ भी 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। ठीक है, अब पूरी वैल्यू बार बार क्यों लिखा जाए, तो हम इस वैल्यू को वन मान ले। किस किस वैल्यू को, अगर हम इस इतने वैल्यू को वन मान ले, मान लेते हैं वन, लेट अस सपोज, तो ये क्या हो जाएगा प्लस वन, तो ये क्या हो जाएगा माइनस वन। समझ में आया? तो वही चीज यहां लिखा है, रिलेटिव चार्ज मतलब प्लस वन माइनस वन, ये एक्चुअल चार्ज है, ये एक्चुअल मास है। ठीक है, समझ में आया? चलिए, in general an electron is represented as E minus, बताइए, और प्रोटॉन को P plus से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, the mass of proton is taken as one unit. Mass of proton, proton का मास कितना होता है आपको बता दिया है, लेकिन इसको हम वन मान लेते हैं। ठीक है, रिलेटिव, रिलेटिव अगर मानेंगे तो वन मानेंगे। And the mass of electron, sorry, the mass of proton is taken as one unit and charge as plus one, and the mass of electron is considered to be negligible and its charge is minus one. तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज, रिलेटिव चार्ज माइनस वन लेते हैं, प्रोटॉन का रिलेटिव चार्ज प्लस वन लेते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको, एक्चुअल और रिलेटिव दोनों में अंतर है। ठीक है, एक्चुअल और रिलेटिव में अंतर है। जैसे मान लो ये मैं हूं, मैं और मेरा दोस्त, मेरा वजन 70 किलो और मेरे दोस्त का वजन 140 किलो। तो ये ये जो वजन मास मैंने लिखा ये तो एक्चुअल है, लेकिन अगर मैं 70 को x मान लूं तो मेरे दोस्त को मैं क्या बोलूंगा, उसका मास कितना है 2x। तो ये क्या हो गया, ये रिलेटिव हो गया। उसी तरह प्रोटॉन का देखें तो प्रोटॉन का एक्चुअल चार्ज कितना है, plus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, लेकिन उतने को अगर वन मान ले तो रिलेटिव चार्ज क्या हो जाएगा प्रोटॉन का प्लस वन, तो इलेक्ट्रॉन का माइनस वन। तो रिलेटिव और एक्चुअल में समझ में आ गया। चलो, तो ये आपको डाटा याद रखना है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ठीक है, कंफ्यूजन होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं उसे क्लियर कर दूंगा। ठीक है, क्लियर। तो ये था आज का लेक्चर जिसमें हमने Charged Particles in Matter के बारे में पढ़ा और इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की खोज कैसे हुई उसके बारे में सीखा, है ना। तो पहले चैप्टर चैप्टर नंबर फोर का जो पहला टॉपिक है वो हमने आज के सेशन में क्लियर कर लिया। अब नेक्स्ट सेशन में हम इस चैप्टर के सेकंड टॉपिक, अगले टॉपिक को पढ़ेंगे। तो इसी तरह Adda247 class 9 and 10 पर रेगुलर सेशन में आइए और अपने साइंस की तैयारी बेहतरीन ढंग से कीजिए। और केवल साइंस ही नहीं, सभी सब्जेक्ट की तैयारी आप कंक्लूसिव वे में, बेस्ट वे में, प्रिसाइज वे में कर सकते हैं। तो जुड़ना ना भूले on Adda247 class 9 and 10 YouTube channel. तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।